क्या दिल्ली में सब्सिडी पर बिकने वाले सरकारी प्याज पर घोटाले की परतें चढ़ी हुई थीं? दिल्ली में यह सवाल चर्चा में है। BJP ने पूरे मामले की जांच की मांग की है। कथित घोटाले का खुलासा करने वाले आरटीआई एक्टिविस्ट ने उपराज्यपाल से शिकायत कर इस मामले की जांच एसीबी से कराने की मांग भी की है। क्या वाकई दिल्ली में प्याज घोटाला हुआ है? यही है aaj ka mudda. इस पर होगी अपने मेहमानों के साथ विस्तार से बात, लेकिन पहले देखते हैं ये खास रिपोर्ट।
जो परचेज एसएफएससी से इन्होंने किया तकरीबन 16 से 18 रुपए एवरेज प्राइस इन्होंने जो ऑर्डर किया इन्होंने, क्योंकि जैसे जब इन्होंने ऑर्डर किया मई में तो उसी से साबित होता है कि इन्होंने मई में एक कॉन्स्पिरेसी रच ली कि भाई हम दो महीने बाद इसकी प्याज के क्राइसिस क्रिएट करेंगे, जो एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है जिस पे जांच होनी चाहिए। और जब ऑर्डर किया जाता है प्याज, जैसे कोई मई या जून में ऑर्डर किया तो डेढ़ दो महीना डिलीवरी वगैरह में पूरा लगता है।
गुमराह करने वाली बात थी। हम लोग डेंगू से लड़ रहे हैं, उस समय कोई ना कोई बहाना इनको ढूंढना था जिसमें वो आम आदमी पार्टी सरकार को घेर ले। उनको लगा शायद एक आरटीआई जो डाली गई और वो अधूरी जानकारी की आरटीआई थी जिसमें ये कहा गया कि दिल्ली सरकार ने जो एक प्याज घोटाला कर दिया। हमने बिना देरी किए जो सच्चाई थी, जो तथ्य थे, वो जनता के सामने लाकर रख दिए।
प्याज एक, दावे दो। BJP का आरोप है कि आम आदमी पार्टी सरकार ने प्याज में घोटाला किया है, तो दिल्ली सरकार इसे आधी अधूरी आरटीआई के जरिए गलत जानकारी फैलाने के दावे कर रही है। जिस आरटीआई एक्टिविस्ट विवेक गर्ग ने प्याज के कथित घोटाले के भांडाफोड़ का दावा किया, उसने उपराज्यपाल के पास शिकायत दर्ज कर घोटाले की जांच एंटी करप्शन ब्यूरो से कराने की मांग की है। लेकिन हकीकत क्या है? दोनों पक्ष अपने अपने दावों के पक्ष में कागज पेश कर रहे हैं। BJP का दावा है कि दिल्ली सरकार ने 2500 मीट्रिक टन प्याज 14 से 20 रुपए प्रति किलो के हिसाब से खरीदा। 2500 मीट्रिक टन प्याज में से सिर्फ 600 मीट्रिक टन ही बाजार में उतारा, बाकी का प्याज अभी तक बाजार में नहीं उतारा गया है। जो प्याज खरीदा गया उसकी कीमत करीब 24 रुपए प्रति किलो है, बाकी 16 रुपए किलो के हिसाब से खरीदा गया था। इसकी औसत कीमत 17 रुपए प्रति किलो बैठती है, जबकि सरकार इसे 30 रुपए प्रति किलो की दर से बेच रही है।
ये साफ हो गया है कि 16-17 रुपए में खरीदा गया, 42 रुपए में वो बेच रहे थे। उस पे एहसान दिखाने के लिए दिल्ली की जनता को और भ्रमित करने के लिए उन्होंने 10 रुपए का डिस्काउंट दिया। तो ये जो पूरा मामला है इस पे पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए और इसका, इसकी जांच के साथ जो भी दोषी है उसकी, उसको सजा मिलनी चाहिए और arvind kejriwal जी को भी जब तक की जांच हो उस समय तक की इस्तीफा दे देना चाहिए।
इसके जवाब में सरकार का दावा है कि मुनाफा कमाना तो दूर, सरकार ने सब्सिडी पर प्याज बेचा। सरकार की तरफ से घोटाले के पर्दाफाश को बेबुनियाद और बदनाम करने की हरकत बता खारिज कर दिया गया है। दिल्ली सरकार के मुताबिक उसने एसएफएसी से प्याज की खरीदारी की। एसएफएसी अपने प्याज की कीमत बाजार के रेट, भाड़ा, स्टोरेज और 25 प्रतिशत नुकसान जोड़कर सरकार को बेचती है। जिस प्याज की खरीदारी हुई वो एसएफएसी के हिसाब के बाद बत्तीस रुपए छियासी पैसे प्रति किलो की दर से की गई। दिल्ली सरकार ने कोल्ड स्टोरेज से मोहल्लों में प्याज भिजवाने के लिए टेंपो, टेंपो ड्राइवर, एक अटेंडेंट पर प्रति किलो चार रुपए अतिरिक्त खर्च किए। इसके बाद स्थानीय स्तर पर भी प्याज टेंपो में रखकर बेचा गया। इसका खर्च तीन रुपए प्रति किलो आया। इस तरह बत्तीस रुपए छियासी पैसे, चार रुपए और तीन रुपए मिलाकर प्रति किलो प्याज की कीमत उनतालीस रुपए छियासी पैसे हुए, जिसे दिल्ली सरकार ने नौ रुपए छियासी पैसे की सब्सिडी के साथ तीस रुपए प्रति किलो की दर से बाजार में बेचा।
ये बात ना चली जाए कि डेंगू से लड़ाई में दिल्ली के लोग जीत रहे हैं या डेंगू की स्थिति कंट्रोल में आ रही है धीरे धीरे। ये झूठ बोल बोल के कैंपेन चलाया जा रहा है बाकायदा कि केजरीवाल सरकार का झूठ पकड़ा गया।
आरोप गंभीर है तो BJP ने कथित घोटाले की जांच की मांग कर करोड़ों रुपए की कमाई में शामिल लोगों को बेनकाब करने की जरूरत बताई है। ब्यूरो रिपोर्ट, आईबीएन7।
रसोई की बड़ी जरूरत प्याज को लेकर दिल्ली के सियासी गलियारे में जिस तरह का घमासान मचा है, उस पर कई सवाल खड़े होते हैं। क्या है बड़े सवाल, वो जरा पहले आपके सामने रखते हैं। पहला सवाल ये कि क्या दिल्ली सरकार पर प्याज घोटाले का आरोप बदनाम करने की नीयत से लगाया गया है, जैसा दिल्ली सरकार कह रही है, जैसा मनीष सिसोदिया को अभी आप सुन रहे थे। दूसरा सवाल ये कि दिल्ली के मुख्यमंत्री इस मामले में कोर्ट क्यों नहीं जा रहे हैं, वो तमाम दूसरे तरीके आजमा रहे हैं। तीसरा सवाल ये कि क्या विपक्ष पुख्ता आधार के बगैर ही इस मामले को तूल देता रहा या दे रहा है। चौथा सवाल ये कि क्या इन आरोपों की जल्द से जल्द जांच कर सच को सामने लाया जाना चाहिए। और पांचवा सवाल ये कि जिस वक्त दिल्ली डेंगू से जूझ रही है, क्या उस वक्त जानबूझकर ऐसे आरोप उछाले जा रहे हैं जैसा आम आदमी पार्टी के नेताओं को आप इस पर सुन रहे थे। बड़ा बड़ी बड़ी बहस हो गई है, बड़ा सवाल हो गया है, तो इस पर आज एक बड़ा पैनल भी मेरे साथ मौजूद है। प्याज पर महाभारत, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आरटीआई एक्टिविस्ट विवेक गर्ग। इन्हीं की आरटीआई के बाद ये पूरा मामला सामने आया है। आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज मेरे साथ जुड़ रहे हैं, congress के नेता और दिल्ली के पूर्व मंत्री हारुन यूसुफ साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं, BJP के नेता ओपी शर्मा जी यहाँ मेरे साथ मौजूद हैं, कंज्यूमर एक्टिविस्ट बिजॉन मिश्रा जी मेरे साथ मौजूद हैं और जाने माने पत्रकार रामकृपाल सिंह जी भी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। विवेक, शुरुआत आपसे, क्योंकि आपसे ही शुरू हुआ है ये पूरा मामला है, ये वाली जो बहस है। आज एक आज कुछ सफाई दी, कल भी हमने देखा मनीष सिसोदिया कुछ सफाई दे रहे थे। ये सफाई ये बता रही है कि आरटीआई से जो जानकारियां मिली और उसके बाद जो जानकारियां लोगों तक पहुंची उसमें कुछ कमियां रह गई थी। आप आप कुछ और जानकारी ऐड करना चाहेंगे आम आदमी पार्टी की सफाई के बाद अपनी अपनी जो शिकायत है या जो जांच की मांग है उसमें?
देखिए, सारा जो घोटाला है प्याज का, अगर आप इसकी तह तक जाएं, जो जो जमाखोर हैं, जो सटोरिये हैं, उनके साथ मिलकर ये सांठगांठ करी गई। मेरे कुछ सवाल हैं जो आम आदमी पार्टी वाले अभी तक दे नहीं रहे हैं। जो दस्तावेज इन्होंने आज अखबार में छापा है, जो हमें आरटीआई में नहीं दिया, उसके अलावा एक और चिट्ठी है सात जुलाई की एसएफएसी की। इन्होंने 5000 मीट्रिक टन का ऑर्डर दिया और उसको टेलीफोनिकली कैंसिल करके ढाई हजार मीट्रिक टन दिल्ली सरकार ने कर दिया। क्यों किया गया? पांच से ढाई हजार करने का मतलब है जमाखोरों के साथ इनकी मिलीभगत थी ताकि बाजार में किल्लत बनी रहे, नंबर वन। नंबर टू, जो इन्होंने आज दस्तावेज जारी किया अखबार में, उसमें 25% वेस्टेज दिखाई गई है। क्या उस 25% वेस्टेज की पेमेंट करी गई है कि नहीं, ये दिल्ली सरकार जवाब दे। इन्होंने ज्यादातर प्याज अपने एमएलए के थ्रू गैर कानूनी तरीके से बेचा, जिसमें चार रुपए मुनाफा कमाया गया इनके एमएलए ने, और ये कई जगह हुआ है। ये चार रुपए मुनाफा छब्बीस रुपए देके तीस रुपए एमएलए ने बेचा है, चार रुपए मुनाफा कमाया है। तो क्या ये एमएलए के थ्रू सेल इलीगल नहीं है? As per law it is a illegal transaction. No MLA has right to sell the onion from his office at the cost of the public money. जब ढाई हजार मीट्रिक टन का इन्होंने ऑर्डर दिया, वो सारा प्याज इन्होंने दबा के रखा। इवन 26 जुलाई जो आरटीआई में आया है, इन्होंने वो नासिक में दबा के रखा। और इवन आज तक जो लेटेस्ट आरटीआई आया उसमें इन्होंने 575 मीट्रिक टन सिर्फ बाजार में प्याज डाला, बाकी प्याज को दबा के रखा। क्यों वो प्याज को दबाया गया? सारा प्याज जनता के बाद क्यों नहीं दिया गया? वो जानबूझ के दबाया गया क्योंकि सटोरियों के साथ ये मिली भगत करी गई, जो एक जांच का विषय है। बाकी स्टॉक कहां गया? क्यों सड़ा हुआ प्याज, ज्यादातर प्याज जो जनता को पहुंचा है वो सड़ा हुआ पहुंचा है, क्योंकि जो आरटीआई में खुलासा हुआ है कि ऑर्डर इन्होंने तकरीबन मई से देना शुरू कर दिया था, यानी इन्होंने मई में ही प्लानिंग कर ली थी कि दो ढाई महीने बाद हम प्याज की किल्लत पैदा करेंगे और उसके बाद उसको सटोरियों के साथ मिलकर ये साठगांठ करी गई।
आप जी आपने विवेक जी बड़ी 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 रिसर्च की है, आपने बड़ी मेहनत की है, तो मैं मैं चाहूंगा कि सारे सवालों के जवाब एक एक करके मिले।
ये सब जांच का विषय है, ये सब आरटीआई में एविडेंस है।
आपके प्रवक्ता हैं सौरभ, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सौरभ, कुछ बातें आपने विवेक जी की अभी सुनी है, मैं चाहूंगा इसमें से जो सवाल महत्वपूर्ण उठा रहे हैं उस पर कुछ सफाई आम आदमी पार्टी की तरफ से।
एक तो मैं ये बता दूं कि विवेक गर्ग जी आरटीआई एक्टिविस्ट नहीं हैं, भाजपा के नेता हैं, भाजपा के टिकट पे चुनाव लड़े हैं और हारे भी हैं बड़ी बुरी तरीके से, पहली बात। दूसरी बात, जो बार बार सवाल उठाया जा रहा है कि 18 रुपए किलो खरीदी गई या 33 रुपए खड़ी रुपए किलो खरीदी गई, एसएफएसी एसएफएसी की, अच्छा ठीक है, आप मुझे बोलने दीजिए।
सौरभ जी, इसका BJP congress से कोई देखिए, भ्रष्टाचार किसी पार्टी का नहीं है, भ्रष्टाचार की कोई जाति नहीं होती है। आप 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 सच्चाई पे आइएगा। आप ये इसको मुद्दे को अपने अपनी कमी को छुपाने के लिए जैसे congress करती
नहीं देखिए
आपकी
थी, टू
एक मिनट, एक मिनट
जब
घोटाले कोयले घोटाले में
विवेक जी,
आपकी
दूसरों पे आरोप मरते थे।
विवेक जी एक मिनट, सौरभ सौरभ, विवेक जी
आप इस घोटाले को
देखिए,
विवेक जी एक मिनट।
दबाने के लिए विषय को डाइवर्ट मत करिएगा।
सौरभ सौरभ, आप अगर इस तरह से शुरुआत करेंगे और आप ये निजी बातों पर चले जाएंगे तो जाहिर सी बात है बहस भटक जाएगी।
कोई
और छह मेरे साथ बड़े गणमान्य पैनलिस्ट हैं, मुझे सबको बोलने का मौका।
नहीं
आपने आपसे कुछ सवाल पूछे हैं,
क्योंकि क्योंकि BJP ने
नहीं, देखिए
उसमें
BJP ने नहीं कहा था इनको
देखिए मैं
सवाल में क्या गलत लगता है
घोटाला करने के लिए।
मैं मैं ये कहना चाहता
वो बताएं आप।
BJP ने इनको
हूं,
अब विवेक जी,
नहीं कहा था कि पांच हजार मीट्रिक टन का
देखिए मैं ये
विवेक जी सुन लीजिए,
ऑर्डर
कहना चाहता
विवेक जी, विवेक जी सुन सुन लीजिए।
घटा के ढाई हजार टन कर दिया जाए। BJP ने नहीं कहा था इनको कि प्याज को दबा दिया जाए।
एक मिनट।
BJP ने नहीं कहा था कि एमएलए के थ्रू प्याज बेच के चार रुपए मुनाफा कमाया जाए।
हाँ, ये सवाल रख दिए विवेक जी, मैं विवेक जी ठीक है, ठीक, जवाब सौरभ।
क्या ये BJP ने कहा था आम आदमी पार्टी को? तो ये बीच में पार्टी को क्यों ला रहे हैं? आप कानूनन जवाब दीजिए।
अच्छा, इतनी मिर्ची तो नहीं लगनी चाहिए थी इस सच्चाई पे।
यार ये बदतमीजी है
ये देखिए फिर आप
अब मैं जो बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए।
क्या? ये बदतमीजी क्या है? ये ये बदतमीज लोगों को बैठा रखा है क्या टीवी पे आपने?
पैनल पे नए नए आप आए हैं, जब दूसरा कोई बोलता है तो शांति से सुनना चाहिए, आपको शांति से सुनना चाहिए।
नहीं नहीं, इतने बदतमीज लोग अगर टीवी बैठेंगे, आप जैसे बदतमीज के साथ कोई
जब हम बोल रहे हैं तो आप शांति से
सौरभ जी, आप,
साधारण कोई आदमी बैठेगा क्या?
सुनिए, जब
आपसे ये उम्मीद नहीं है इस
आपने
आप बोल रहे थे मैं
भाषा की।
ठेका लिया हुआ बदतमीजी का?
शांति से सुन रहा था।
आप कानून के दायरे
हाँ,
इन्हें आपने
में, आप, आपसे ये भाषा की
मैं आपको
बदतमीजी का ठेका लिया हुआ है
उम्मीद नहीं है।
यही बता रहा हूं,
क्या?
आप पांच हजार
है
मैं आपको यही
मीट्रिक टन का ऑर्डर
क्या तरीका
बता रहा हूं
आपने
है ये टीवी बात करने
कि
कैंसिल करके
का?
जब मैं बोल रहा हूं तो आप शांति से बैठिए,
ढाई हजार मीट्रिक टन पे क्यों लेके आए?
अरे ये आप
जब आप बोल रहे
क्या बाजार में किल्लत को
बदतमीजी से जो बोल रहे हैं
थे तो मैं शांति से सुन रहा
बढ़ाने के लिए आपने ये ऑर्डर
इसका मतलब
था।
कैंसिल करा?
क्या है?
आप इसका जवाब दीजिए, आपने ये ऑर्डर को आधा क्यों किया?
देखिए सौरभ, एक बात, एक एक शिकायत मेरी आपसे भी
क्यों भाई इस तरह के लोगों को आप क्यों बुलाते हैं?
अब देखिए, हो गए ना, भाजपा के नेता और आरटीआई दोनों लड़ने लगे।
है। दो बार मैंने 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 अभी चुप करवाया विवेक जी को। एक मिनट सौरभ जी, मैंने अभी आपसे कहा
अरे
देखा,
इनको दोनों, एक मिनट, एक मिनट
बदतमीजी का ठेका आप ही के पास है क्या?
भाजपा वाले, भाजपा ही,
शर्मा जी, सौरभ सौरभ एक सेकंड मेरी बात सुन लीजिए ताकि बातचीत अच्छे से आगे बढ़ पाए। मैंने आपसे कहा कि जो अभी कहा है विवेक जी को आप नेता माने, आरटीआई एक्टिविस्ट माने, उन्होंने जो सवाल उठाए उनके जवाब दें। निजी तौर पर किसी पर टिप्पणी करेंगे तो बहस भटक जाएगी। अब आप सवालों के जवाब दें।
मैं मैं इनके जवाब दूंगा, बट प्लीज मेरे को डिस्टर्ब मत कीजिएगा। देखिए, बार बार ये कह रहे हैं अट्ठारह रुपए किलो खरीदी थी इन्होंने, तैंतीस रुपए किलो बता रहे हैं।
मुझे समझ नहीं आता कितने घटिया लोगों को ला रहे हैं टीवी चैनल पे।
केंद्र सरकार की संस्था है एसएफएसी, केंद्र सरकार की संस्था है, उन्होंने तैंतीस रुपए किलो हमें बेची सरकार को, और ये दस्तावेज हमने सामने कर दिए। अगर इन दस्तावेजों को आप चैलेंज करना चाहते हैं तो आप एसएफएसी के किसी आदमी को ले आइए। नंबर दो, अगर दिल्ली सरकार ने सटोरियों के साथ साठगांठ कर ली थी, दिल्ली सरकार भ्रष्ट थी, तो मुझे भारतवर्ष के पांच बड़े महानगरों के नाम बता दीजिए जिनको नेफेड ने अट्ठारह रुपए किलो प्याज दी हो और वहां पे अट्ठारह रुपए किलो प्याज बिकी हो, चाहे इंदौर हो, चाहे भोपाल हो, चाहे जयपुर हो, चाहे गांधीनगर हो, चाहे अहमदाबाद हो, चाहे मुंबई हो, चाहे बेंगलोर हो, सब जगह दाम बढ़े थे। तो क्या केजरीवाल की सरकार ने सारे क्षेत्रों में, सारे शहरों में, सब जगह जमाखोरों से बात कर ली थी? ये तो सिर्फ और सिर्फ झूठे प्रचार है और झूठी बातें हैं, इसका क्या जवाब दिया जा सकता है?
सौरभ जी, नेफेड की चिट्ठी है, नेफेड ने आपको ऑफर दी है, अठारह उन्नीस रुपए की ये चिट्ठी आए हैं नेफेड की।
आपने खुद अभी अभी दिखाया कि प्याज दिल्ली के अंदर बट रही है, मुझे बताइए कौन सा एमएलए वहां पे खड़ा हुआ है?
आपने उसको प्याज को नहीं लिया, आप मामले को छुपाते रहे हैं।
आपने खुद, आपने खुद, आपने खुद दिखाया। देखिए सर, बोलने दीजिए। आप आप मुझे बता दीजिए ना कौन से शहर में नेफेड ने अट्ठारह रुपए किलो प्याज बेची थी? हम मान लेंगे कि हमने भ्रष्टाचार किया। एक शहर तो बता दो, पूरे भारत में एक शहर बता दो जहां नेफेड ने अट्ठारह रुपए किलो प्याज बेची हो दुनिया को, तो हम भी मान लेंगे कि प्याज सस्ती हुई थी।
सौरभ जी, ये चिट्ठी है दिल्ली सरकार को नेफेड की लिखी हुई चिट्ठी, एक नहीं है कई चिट्ठियां हैं।
पूरे शहरों में प्याज के यही रेट चल रहे हैं, हर जगह महंगाई चल रही है। आप ले दे के आरोप आम आदमी पार्टी पे लगा रहे हैं, आराम से, अजीब बात है।
आपने नेफेड, नेफेड ने आपको सस्ती ऑफर दी थी।
आप मुझे एक शहर का नाम बताइए ना, आप मुझे एक शहर का नाम बताइए जहां पे नेफेड ने अट्ठारह रुपए किलो प्याज बेची हो।
आप ये सारी चिट्ठियां नेफेड की हैं, आप इनको डिनाई क्यों कर, आप डिनाई करिए ना नेफेड की चिट्ठी।
आप मुझे एक शहर तो बताइए।
अरे सौरभ जी, आप मेरा सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं?
अरे भाई, आपका नेफेड पूरे देश के लिए काम करता है, आप एक शहर बताइए।
आपने, आप सौरभ, सौरभ जी मेरे सवाल का आप जवाब दीजिए।
आप मुझे एक शहर का नाम बताइए जहां पे अट्ठारह रुपए किलो प्याज बिकी हो।
आपने पांच हजार टन में, आपने पांच हजार मीट्रिक टन का ऑर्डर काट के ढाई हजार क्यों किया?
अब दिल्ली सरकार की बात कर
आप
बाजार
रहे हैं, क्या कर रहे
बताइए ना सर,
में किल्लत को
हैं यार,
देखिए
आप मुझे
क्यों बढ़ने दिया
सौरभ, एक बात
बताइए
गया आपने?
बहुत महत्वपूर्ण
कहां पर,
मुझे समझ नहीं
आपने वो ढाई
यह है,
आई बात,
आप मुझे
हजार मीट्रिक
ये क्यों कर
BJP का
टन
विवेक जी,
कोई
में से भी कुल पांच सौ पिचहत्तर मीट्रिक टन भेजा।
विवेक जी और सौरभ, महत्वपूर्ण बात यह है कि पहले तो हम बात कर रहे हैं दिल्ली सरकार, पहले तो हम बात कर रहे हैं दिल्ली में जो कुछ हुआ, और किसी शहर ने बड़े-बड़े एडवर्टीजमेंट अखबारों में नहीं लगवाए हैं सौरभ, इसलिए हम दिल्ली पर बात कर रहे हैं। आज हम बात करने के लिए इसलिए बैठे हैं कि दिल्ली सरकार जिस तरीके से अपनी सफाई दे रही है, उसके बाद में दिल्ली सरकार क्या कहना चाहती है वो जरा हम आपसे समझें, इस पर हम बात कर रहे हैं। फिर इसमें मध्य प्रदेश में, राजस्थान में क्या हो रहा है, मैं मामला भटक जाएगा। लेकिन ओपी शर्मा साहब, मैं आपसे भी जानना चाहूंगा, क्या BJP ने पूरी तैयारी, पूरी रिसर्च कर रखी थी कि उसे आम आदमी पार्टी के खिलाफ इस मुद्दे को कैसे उठाना है, या आपको बाद में रियलाइज हुआ कि कुछ कागजों की कमी या कुछ इंफॉर्मेशन कम है, जैसा अभी विवेक जी ने भी बताया कि उनके पास वो कागज बाद में आया जो आ, आ, आज पब्लिश किया गया है।
देखिए, मेरा इस विषय में ये कहना है कि पिछले सात महीने से भ्रष्टाचार का विरोध करते हुए जो भ्रष्टाचारी दिल्ली में आए हैं, एक लगातार कड़ी बनी हुई है मिस गवर्नेंस की। प्याज नेफेड ने बार बार जब इनको कहा, और नेफेड कहे या ना कहे, ये सरकार का दायित्व है कि वो समय से इन चीजों की व्यवस्था करे। तो जो प्याज दिल्ली सरकार ने खरीदी उस पर नंबर एक मुनाफाखोरी की, नंबर दूसरा अपने एमएलओ के द्वारा जो उसका ट्रांसपोर्टेशन था उसमें गड़बड़ की, और जब आपको तीस रुपए से सस्ती प्याज अनेकों दरों पे मिली, उसमें आपने दस रुपए की सब्सिडी भी दे दी। तो ये इतना सारा कुछ करने के बाद, और सबसे बड़ा विषय ये है, दो हज़ार पाँच सौ मीट्रिक टन प्याज आपने ली, उसमें से आपने उसका वन फोर्थ भी बेची नहीं। तो जो आपके गोदाम में है, जो मेरे गोदाम में है तो होल्डिंग है, आपके गोदाम में है तो होल्डिंग नहीं है क्या? तो ये जो कृत्रिम इसकी कमी दर्शाई गई, उसमें दिल्ली सरकार भी कहीं ना कहीं शामिल है। दूसरी बात यह है कि आज आपने जो करप्शन से आपका जो चेहरा काला हो रहा है, 1.16 करोड़ रुपए के पब्लिक के पैसे का आपने ऐड दे दिया, मुनाफाखोरी भी आप कर रहे हैं, सब्सिडी भी आपने गायब कर दी, ट्रांसपोर्टेशन में भी आपने गड़बड़ कर दी, और अब अपना चेहरा साफ करने के लिए पब्लिक के गाड़ी मेहनत की कमाई का 1.16 करोड़ रुपया वो भी आपने बर्बाद कर दिया।
जी। हम्म।
अरे ये पैसा अगर आप डेंगू के मरीजों की भलाई के लिए करते तो ये 35-40 लोग जो आज मरे हैं, कम से कम ये तो नहीं होता।
ठीक है, तीन तीन महत्वपूर्ण बातें हैं, तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। एक तो भंडारण क्या प्याज का किया गया वो ठीक था, दूसरा विधायक क्या इसे बेचें वो ठीक है, और डेंगू से लड़ने के बजाय पैसा कहीं और खर्चा किया जाए, ये तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं। हारुन यूसुफ साहब, ये तो BJP और आम आदमी पार्टी का की लड़ाई हो गई, या जैसा कि सौरभ का भी कहना है कि विवेक जी लड़ चुके हैं BJP के टिकट पे, तो वो इसको BJP का एक प्रचार मान रहे हैं। congress
हम विरोधी पक्ष हैं, हमारा काम गलत कामों का विरोध करना है, हम कटिबद्ध हैं इसके लिए।
वो यहां पर विरोधी पक्ष में चलिए, कम से कम दिल्ली वो जगह है जहां पर congress BJP साथ बैठते हैं। <laughs> तो हारुन यूसुफ साहब, आप भी मानते हैं कोई भ्रष्टाचार हुआ, और अगर मानते हैं, जैसा कि मुझे अभी तक इंप्रेशन मिला है congress की तरफ से, तो मानते हैं तो उसका आधार क्या है कि आम आदमी पार्टी ने कोई भ्रष्टाचार दिल्ली में किया है?
देखिए, सबसे पहली बात प्रवीण जी यह है कि अभी जितना प्रचार और जितना जोर शोर से आम आदमी पार्टी के नेता बोल रहे हैं, 25 परसेंट का इन्होंने कहा कि वो डैमेज हो गई प्याज, उसका 25 परसेंट काटा गया। कहीं किसी जगह पर आप सारे जानकार और मिश्रा जी बैठे हैं, रामकृपाल जी बैठे हैं, प्याज जो है मैक्सिमम डैमेज जो है 8 से 10 परसेंट होता है, या तो सड़ी हुई प्याज खरीदी गई। और दूसरा सबसे बड़ा झूठ यह है कि सौरभ भारद्वाज जी के शब्दों द्वारा केवल 560 टन प्याज बेचा गया। दिल्ली के अंदर ऑन एन एवरेज डिमांड जो प्याज की है वो 600 टन पर डे की है। इसका मतलब है सिवाय लीपा पोती के और कुछ नहीं किया गया और कमीशन चार रुपए दिया गया। इससे लगता है कि किसी को फेवर करने के लिए, किसी को फायदा पहुंचाने के लिए ये तमाम काम किया गया। तीन रुपए ट्रांसपोर्ट का दिया। हमने पंद्रह साल सरकार चलाई। जब प्याज का क्राइसिस होता था तो दिल्ली के जो ट्रेडर्स हैं अनियन के बड़े बड़े, उन सब से मीटिंग करके सरकार जो है उनके माध्यम से वो प्याज बिकवाया करती थी। और वो केवल इसलिए करते थे कि मार्केट इंटरवेंशन होने के बाद जो मोहल्ले में और गलियों में सब्जी वाले हैं वो प्राइस को काबू करें।
हम्म ये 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 बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने कही और ओपी
लेकिन जो जिस तरीके से आम आदमी पार्टी खाली अपने ही कपड़ों को सफेद बता के और सबको दागदार बनाने की कोशिश कर रही है, इससे साफ जाहिर होता है कि सब्सिडी और ये जिस तरीके का षड्यंत्र किया गया है, इसकी पूरी जांच।
हम्म ओपी शर्मा जी ने भी ये सवाल उठाया है। तो मैं मैं आपने कहा ना एक, एक, एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ बिजॉन मिश्रा साहब मौजूद हैं।
होनी चाहिए।
मिश्रा साहब, जिस तरीके से ये प्याज का ट्रांसपोर्टेशन की बात आ रही है, भंडारण प्याज को यानी रोक के रखने की बात आ रही है, तीसरी महत्वपूर्ण बात कि विधायक क्या उसको बेच सकते हैं नहीं बेच सकते हैं, जो आरोप अभी तक आए हैं जिन पर सौरभ से हम जवाब चाहेंगे, उससे पहले क्या यहां पर नियमों की अनदेखी हुई है या इस सब में किसी तरह से भी कंज्यूमर्स के अधिकारों का हनन होता है?
ये तो actually it's a complete failure. हम ये कहेंगे कि ये सरकार का फेलियर है in terms of managing demand and supply. उसी जब सरकार के पास वो क्षमता है कि हम खरीद सकते हैं तो उनको खरीद कर थोक में सारे बाजार में इसको देना चाहिए, वितरण करवाना चाहिए। क्यों उनके चैनल से वितरण हो और उनको ये देख दिखाव करना है, रख रखाव करना है कि कंपटीशन आए, कैसे लोग कटौती करें ताकि लोगों तक प्याज जल्दी से जल्दी पहुंचाए और कीमत को बढ़ने ना दिया जाए।
हम्म हम्म
और इनके पास एक सबसे जो सबसे बड़ा जो हथियार होता है सरकार के सामने वो है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट। वो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट को लागू नहीं करते इन लोग जानबूझकर, क्योंकि इन लोग चाहते हैं कि इस ढंग से मोनोपोली हो और it's a total failure of the government to maintain supply, क्योंकि हर एक व्यक्ति को यह मालूम है कि किस समय प्याज का खरीदारी करना चाहिए और किस समय मार्केट में स्केर्सिटी हो सकता है।
hmm दिल्ली सरकार ने कहां कहां पे गलतियां की इस पूरे मामले में?
तो एक तो नंबर वन, दिल्ली सरकार को वितरण में बिल्कुल डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए था और उनको एक ऐसा कार्यक्रम लाना चाहिए था कि जिसमें घर घर पे, मतलब कोने कोने पे प्याज का उपलब्धि दुकानदारों के थ्रू से किया जाए और एक खुलासा लाना चाहिए तुरंत, जैसे अखबार के थ्रू या प्रचार के थ्रू कि किस कीमत में लाकर वो कैसी बेच रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ। ये बहुत बड़ी, ये बड़ी बात है। मैं आज सोच भी रहा था, कुछ विज्ञापन देख रहा था, मैंने कहा ऐसा विज्ञापन तब तो नहीं आया जब प्याज आई थी या उसके बारे में जानकारी नहीं मिलती।
बिल्कुल। अभी अभी वो अपने बचाव के लिए विज्ञापन दे रहे हैं।
सौरभ, ये तो एक बड़ा अहम सवाल है जिस पर आपसे और दिल्ली सरकार से जब
ये है माले मुफ्त दिले बेरहम।
<laughs> जी ठीक है, मैं मुझे लगता है सौरभ ने सबके सवाल सुने।
नहीं, ये तो ये तो एक्चुअली इकोनॉमिक्स का फेलियर है।
अब अब सौरभ आपकी बारी।
आ, मैं सिर्फ एक आ, आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जब मैं बोलूँ तो प्लीज़ डिस्टर्ब ना करें।
भाई ये क्या बदतमीजी है यार, मुझे समझ नहीं आ रही।
देखिए, पहली बात तो ये दिल्ली कोई अनियन प्रोड्यूसिंग स्टेट नहीं है, ठीक है।
मैं तो यार हूँ आपकी टीवी से, मतलब ऐसे ऐसी बात ही क्यों बोलते हैं ये लोग,
दिल्ली दिल्ली एक दिल्ली कोई अनियन प्रोड्यूसिंग स्टेट नहीं है।
यही मकसद है उनका एक्चुअली।
अनियन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं, महाराष्ट्र है, गुजरात है, कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, गुजरात है।
ये ऐसे बदतमीज लोगों को आप क्यों लाते हैं?
ओपी शर्मा जी, आपकी बदतमीजी एक हमारी महिला विधायक के लिए क्या थी, ये आपके बीवी बच्चों ने भी सुना होगा टीवी पे, आप मुझे मत बताइए, आपके बीवी बच्चों ने भी सुनी होगी वो शब्द जो आपने हमारी विधायक के लिए कहे थे।
आप ज्यादा तमीज से बात करें, बदतमीजी बिल्कुल मत करिए और सवाल का जवाब दीजिए। सुनिए, केवल सवाल का जवाब दीजिए, फालतू बकवास बंद करिए। आप आप बदतमीजी मत करिए, सवाल का जवाब दीजिए।
तो आप अपना मुंह बंद रखिए कृपा करके, समझ गए?
आप बिल्कुल बंद करिए अपना मुंह,
अगर वो शब्द आपके घर की किसी महिला के लिए कहे जाते तो आपको शर्मिंदगी होती वो सुन के, जो आप शब्द आपने इस्तेमाल किए थे।
बिल्कुल बदतमीजी मत करिए। बिल्कुल आप शर्मिंदगी, आप शर्मिंद के पुतले हैं।
सुनिए ओपी शर्मा जी, वो शब्द अगर आपकी घर की महिला के लिए इस्तेमाल होते तो आपकी आंखें शर्म से झुक जाती।
आप जो है भ्रष्टाचार के पुतले हैं। ये केजरीवाल केजरीवाल की जो पार्टी है, ये भ्रष्टाचार की प्रतीक है और आप उनके साथी हैं और आप लगातार यहाँ बैठ के बदतमीजी कर रहे हैं।
जो शब्द आपने अलका लांबा जी के लिए इस्तेमाल किए थे वो बहुत ही घटिया शब्द थे।
आप कृपया अपने सवालों के जवाब दीजिए। आप घटिया बात आप कर रहे हैं, आप घटिया बातें मत करिए, सवालों के सीधे जवाब दीजिए।
मैं उन शब्दों को दोबारा यहाँ पे रिपीट नहीं करना चाहता। आप वो शब्द अपने घर की महिलाओं के आगे
कानूनी जवाब नहीं दे
आप
दोबारा कहेंगे
रहे हैं। सौरभ जी
तुम्हारे घर की या मेरे
तो वो आपके घर
मुद्दे को भटकाते
घर की महिलाओं को बाद में देखिए,
की महिलाएं आपको बताएंगी
हैं, मामले को दबा
पहले सवालों के जवाब
कि
रहे हैं।
दीजिए।
क्या है ये बातें,
बहुत ही बेशर्म
सौरभ जी
आप
बातें आपने कही थी।
क्या क्या
सवालों के जवाब दीजिए
मैं आपको
जवाब नहीं दे रहे
श्रीमान,
ये बता रहा हूं।
हैं।
क्या बात कर रहे हैं आप
जो
सवालों के जवाब दीजिए।
लोग?
जमाखोरी को बढ़ावा दिया गया, सारे दस्तावेज
ये बदतमीजी मत करो, सवालों के जवाब दो।
नहीं, ये कमेंट्स नहीं, ये बार बार
आज मैं ये बता रहा हूं, जो अखबार में ऐड आया उससे तो इनकी और भी ज्यादा पोल खुली है।
सवालों के जवाब दो, बदतमीजी मत करो। ये बदतमीजी मत करो आप।
सौरभ, सौरभ आप सीधे सवाल का जवाब दीजिए, आपको कोई बीच में नहीं टोक रहा था,
नहीं,
आपके पास कहने के
किसी ने भी नहीं टोका। आप
देखिए
लिए कुछ
हर, हर बार बात को
ओपी शर्मा
नहीं है, इसलिए आप
अगर ऐसे
जी,
बदतमीजी कर रहे
शुरू
पोल और खुल
देखिए
हैं।
करेंगे,
गई है, उसमें तो और चीजें बल्कि सामने
ओपी
ये ये आम
आ गई है
आपके पास कहने के
ये आम
खुल के।
लिए कुछ नहीं है, इसलिए बदतमीजी कर रहे हैं।
आदमी पार्टी का ये चेहरा भी बताते हैं कि कोई भी प्रवक्ता बैठता है तो वो बात को कहीं की कहीं ले जा रहा है ताकि खास मुद्दे पर बात ना हो पाए। कुछ सवाल आपके सामने रखे और मैंने इसीलिए सब सबसे एक एक करके सवाल लिए ताकि आप इत्मीनान से सवालों का जवाब दे पाए। सौरभ, अगर इसको बातचीत को इस तरह ले जाएंगे तो ये तो बड़ी अप्रिय स्थिति यहां पर बन जाएगी।
अरे जब दिल्ली में डेंगू की तैयारी कर रही थी तो रॉक कॉन्सर्ट के अंदर बैठे हुए थे केजरीवाल जी और आप
ठीक है शर्मा जी, सौरभ, सौरभ आप सवालों का जवाब प्लीज, प्लीज, मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज।
प्रवीण जी, प्रवीण जी, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपसे ये कह रहा हूं। देखिए कल तक ये जो प्रचार था वो ये था कि 18 रुपए किलो एसएफएसी ने बेची और दिल्ली सरकार ने झूठ बताया कि 33 रुपए किलो है। एसएफएसी जो संस्था है वो केंद्र सरकार की संस्था है, उन्होंने कितने में बेची कितने ने नहीं बेची ये केंद्र सरकार को पता है। आप एसएफएसी के लोगों से पूछ लीजिए, वो बता देंगे। कितनी प्याज खराब हुई, क्यों खराब हुई, वो भी एसएफएसी को पता है, उनकी केंद्र सरकार की संस्था है। जहां तक नेफेड का दावा है कि भाई हम 18 रुपए किलो प्याज बेच रहे थे और इन्होंने नहीं खरीदी, इनकी वजह से जमाखोरी हो गई, वरना प्याज सस्ती होती दिल्ली में।
हम्म।
इसीलिए मैं बाकी स्टेट्स का जवाब दे रहा हूं। मैं कह रहा हूं महाराष्ट्र है, ओनियन प्रोड्यूसिंग स्टेट है, गुजरात है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटका है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, ये सब प्याज उगाने वाले प्रदेश हैं।
दिल्ली से तो कोई लेना देना है नहीं इन बातों का जो बात आप कर रहे हैं। दिल्ली सरकार ने जो
इन सब प्रदेशों में
ए, अभी
भ्रष्टाचार किया है, आप
प्याज
फिर हमारा
उस पर
उगती है।
सवाल भटक जाएगा,
क्यों नहीं आते हैं?
नहीं, मैं बता रहा हूं, देखिए अब आप फिर टोक रहे हैं,
दिल्ली सरकार के
हमारा हमारा
जवाब नहीं दे
सर, अब आप
हमारा
भ्रष्टाचार की बात करो।
रहे हैं।
मैं
हमारा सवाल फिर भटक
5000
आपको यही बता रहा
जाएगा।
दिल्ली
हूं,
मीट्रिक टन का ऑर्डर कैंसिल
सरकार जो
मैं
क्यों
ठीक है सौरभ,
आपको
किया
अब
भ्रष्टाचार कर रही है
गया?
अब देखिए
मुझे लगता है एक छोटा सा ब्रेक
केजरीवाल सरकार, उसकी बात
ओपी शर्मा जी फिर
यहां पर
करो।
टोक
इससे पहले तो यही
ले
रहे हैं।
जवाब दे, इससे इनकी जमा
लेना चाहिए। सब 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 सबसे बातचीत की जाएगी, एक ब्रेक भी लेना, लेकिन ब्रेक पर जाएं उससे पहले तटस्थ रूप से, क्योंकि रामकृपाल सिंह जी अभी पूरी बातचीत को सुन भी रहे हैं।
मीट्रिक टन का क्यों किया गया?
मैं आपके पास सबसे अंत में आ रहा हूं इस बातचीत में और मैं ब्रेक पर भी जा रहा हूं, उससे पहले एक कमेंट आपका चाहूंगा। अभी जो कुछ चल रहा है उसमें आपको लगता है, लेकिन इस बीच सतीश उपाध्याय कुछ कह रहे हैं, जरा हम सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं।
पत्र लिखे और दिल्ली सरकार को प्याज की उपलब्धता के बारे में कहा कि वो प्याज को वहां से उठाएं, लेकिन दिल्ली सरकार ने जिस प्रकार से इस सारे मामले को हैंडल किया और जिस तरह से घोटाला इसमें निकल करके आया है वो हम सबके सामने है।
नेफेड में जो कहा था इनको कि प्याज 18 और 19 रुपए किलो में अवेलेबल है, वो एक्स नासिक है और नासिक से प्याज आपको उठाना है। दिल्ली की जनता को सस्ता प्याज मिले। प्याज की समस्या बहुत भयावह है, प्याज 100 रुपए किलो, 80 रुपए किलो बिक रहा है, लेकिन सरकार ने इसकी कोई चिंता नहीं की। सरकार ने किसी प्रकार का भी कोई टेंडर इस प्याज के लिए निकाला नहीं। सरकार ने प्याज कहां से खरीदा, कब खरीदा, इस बात से दिल्ली वासियों को कोई लेना देना नहीं है। दिल्ली वासियों को प्याज सस्ता मिलना चाहिए, सस्ते दाम पर मिलना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का प्याज मिलना चाहिए, ये दिल्ली की जनता का सरोकार है। लेकिन इस सरकार ने जिस प्रकार से लापरवाही से काम किया है, जिस तरीके से इसमें घोटाले की बू आई है, अब 18 किलो, 18 रुपए किलो अगर 19 रुपए किलो आपको ये प्याज नासिक में मिल रहा था, तो ये दिल्ली की जनता को सब्सिडी अगर निकाल दे तो 30 रुपए के हिसाब से अर्थात 40 रुपए किलो प्याज ये लगा, और उस 40 रुपए किलो में सब्सिडी आपने जनता को दी और जनता को देने के बाद आपने 30 रुपए में प्याज को बेचा। लेकिन इसमें जो प्याज को बेचा गया, आ, हमारे पास जो जानकारी मिली है उस जानकारी में विधायकों के थ्रू इस प्याज को बेचा।
चलिए, तो सतीश उपाध्याय जी इस वक्त इसी मसले पर बोल रहे हैं। रामकृपाल जी, मैं आपके पास आता हूं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक ले लेता हूं। ब्रेक के बाद हमारे सभी मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। इस बड़े मुद्दे पर बड़ी बहस जारी। प्याज की इस महाभारत पर एक बार फिर BJP ने अपने आरोप दोहराए हैं और केजरीवाल सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। सतीश उपाध्याय जी अब से थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। हमारे साथ तमाम मेहमान हमारे बने हुए हैं और रामकृपाल सिंह जी, जैसा मैं कह रहा था, आपने अभी सबको सुन लिया है। आज आम आदमी पार्टी भी अपनी सफाई दे रही है, सफाई देने के तमाम तरीके भी हैं, सौरभ भी यहाँ पर अपनी बात कह रहे हैं। सब कुछ देखने के बाद क्या लगता है, क्या कोई गलती हुई है या फिर गलती बिना समझे ही इस मुद्दे को गरमा दिया गया?
देखिए, अभी आपने शुरू में पांच सवाल कहे थे। अगर मैं कहूं कि पांचों सवालों का एक एक शब्द में मैं जवाब दूं, पांचों सवालों का उत्तर है हाँ, यस।
हम्म।
जो आपने सवाल किए हैं वो पांचों सवाल में का अगर जवाब यस आप कर देंगे तो सारे चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
हम्म।
देखिए, मैं जो आप सवाल कर रहे थे, मैं किसी पार्टी का न पक्ष ले रहा हूं न वो ले रहा हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सच्चाई क्या है नहीं है, लेकिन हर आदमी देखिए जिन्होंने ये सच को उजागर किया है वो भी ये कह रहे थे कि इसकी जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
जब आप इंक्वायरी की बात करते हैं तो उससे पहले आप जजमेंटल नहीं हो सकते।
करेक्ट।
हम्म।
देखिए, मेरा भी ये कहना, और ये प्याज मैं नहीं कहता कि सही है गलत कितना है, ये ऐसा मुद्दा नहीं था कि भारत भारत भारतीय राष्ट्रीयता को अस्मि, की अस्मिता को खतरा हो जाता।
हम्म। हम्म।
आप देखिए दिल्ली में, मैं एक बात कहूँ, ये प्याज एक ऐसी चीज़ है कि कई सरकारें वाजपेयी जी के ज़माने में प्याज भारी रही, एनडीए के ज़माने में आपको याद होगा, नहीं नहीं शरद पवार जी के सामने तमाम सवालिया निशान खड़े किए गए, होता है ये।
हम्म। हर बार ये इस, इस मौसम में ऐसा हो जाता है।
लेकिन आज जो मुद्दा था इसकी पूरी जांच हो जाती, उसके बाद जब तथ्य आते, जैसे कि
हम्म।
Correct
कोयला मतलब कोल घोटाला, एक कैग की रिपोर्ट आई, उसके बाद उसमें सवाल उठाया गया तो आपने ये बातें
हाँ।
correct
कही। तो मेरा कहना था कि देखिए शुद्ध राजनीति प्याज पर होती रही है, लेकिन ये मौका नहीं था।
हम्म।
मैं एक बात केजरीवाल सरकार की बात करूंगा, मैं कोई आक्षेप नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा ये मानना है कि डेंगू और प्याज अगर थोड़ा फुर्सी करते, क्योंकि ये कोई प्राकृतिक आपदा नहीं है, ये रूटीन चीज है, मौसमी बीमारियां हैं,
हम्म।
correct.
मौसमी संकट है जो हमेशा आते हैं। देखिए ये बरसात और गर्मियों के मौसम में हम लोग बचपन से सुनते आए हैं कि सब्जियां महंगी हो जाती हैं, आज से नहीं है, रूटीन में है।
हाँ, मिश्रा जी कह रहे थे मैनेजमेंट अगर सही होता तो संभाल लिया जाता है।
मैं मैं बताऊं, ऐसे डेंगू ये पता था कि ऐसा होगा, और मैं मानता हूं कि हमारे पास इतने संसाधन हैं, अगर इसको फोर्स ही किया गया होता, एक आपदा प्रबंधन टीम बना करके पहले से काम करने की कोशिश की गई होती, तो ये नौबत न प्याज की आती न डेंगू की
हम्म। हम्म।
And not only that, you see क्या होता है, यदि आप खुद मानते हो कि हम गलती किए हैं तो उसका एक उदारपन दूसरा होता है।
आती।
आप क्यों ऑलवेज प्रोटेक्ट करते हो? आप फेलियर हुए हो उसको एडमिट करो और एक निष्पक्ष एक जांच ले आओ, एक न्यूट्रल पार्टी को ले आओ जो जिसके पास आधार है, ज्ञान है, जिनको you know जानकारी है इस सब विषय को लेकर, और उनसे एक जांच करवाइए, एक निष्पक्ष जांच करवाइए और उसको लेकर सामने लाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप क्यों अपने आप को बोल रहे हो कि आप सही हो?
ठीक है।
आप आप ऑलवेज एक न्यूट्रल पार्टी को लाइए सामने और उसका जांच करवाइए।
हम्म। सौरभ, आप लोग जांच के लिए तैयार हैं?
देखिए, हमारे पास तो अपनी कोई जांच एजेंसी है ही नहीं। सीबीआई इनके पास, एसीबी इनके पास, जिससे एजेंसी से जांच करानी है आप जांच कराइए।
दूसरों पे इनका भरोसा नहीं है।
इसके लिए कभी, इसके लिए कभी कोई रोक ही नहीं है। देखिए, अब आप देखिए, फिर आप देखिए, आप मुझसे बड़े हैं और मैं आपकी इज्जत करता हूं, मगर आप मुझे मजबूर करते हैं आपके बारे में बोलने के लिए।
अरे एसीबी पे आपका भरोसा नहीं है, शर्म तो आपको आनी चाहिए।
ओम प्रकाश जी, थोड़ी सी तो शर्म कीजिए प्लीज, कमेंटबाजी मत कीजिए आप।
शर्म का कोई काम तो शर्मनाक आप कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं। भ्रष्टाचार आप करेंगे, शर्म मुझे आएगी, ये कौन सा तरीका भाई?
चलिए, अब मैं बात, मैं बात, अच्छा अच्छा देखिए, बार बार इस चीज को ऐसे कहा जा रहा है जैसे प्याज के दाम सिर्फ दिल्ली में कम हुए हो। मैं बार बार ये कह रहा हूं, अगर 18 रुपए किलो प्याज मिल रही थी, नेफेड मुहैया करा रही थी, तो क्यों नहीं BJP के तो कम से कम नहीं तो 15 राज्य हैं, इनके अंदर किसी एक राज्य में तो बता दो जहां 18 रुपए किलो प्याज आज बिक रही हो।
नहीं नहीं सौरभ, ये ये बात तो ठीक है,
मैंने चैलेंज कर रहा हूं,
ये घोटाला तो दिल्ली
इस न,
इनके पास भोपाल है,
सरकार कर रही है।
इस सवाल फिर भटक जाता है।
मुंबई है, कहीं तो बता दीजिए
अरे
अभी देखिए, एक मैंने
नहीं
घोटाला तो दिल्ली सरकार
आपके सामने
कहां पे,
केजरीवाल जी
तीन सवाल रखे थे,
कहां पे
कर रहे हैं।
मुझे लगा
सस्ती है प्याज, मुझे बता दीजिए।
ये भ्रष्टाचार के प्रतीक
मुझे लगता है वो दोहराने पड़ेंगे सवाल।
देखिए, आप
एक बार सौरभ,
केजरीवाल जी हैं।
मुझे बोल रहे हैं सर,
क्या विधायकों विधायकों के जरिए प्याज बेचने का डिसीजन आपका ठीक डिसीजन था?
आप जी,
आप लोग अभी भी मान रहे हैं इस बात को, जिसको कि एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ये गलत तरीका है प्याज बेचने का?
अब मैं इसका जवाब देता हूं, अब मैं इसका जवाब देता हूं।
मैं इसका जवाब देता हूं। देखिए, आपके टेलीविजन में ही विजुअल चल रहा है जहां पे प्याज एक रिक्शा पे बेचा जा रहा है। मुझे बताइए उसके अंदर से कौन सा विधायक है जो प्याज बेच रहा है? अरे वो प्याज बेचने वाले लोग हैं जो प्याज बेच रहे हैं। या मुझे कहीं पे आप वीडियो दिखा दीजिए हमारा कोई विधायक
नहीं नहीं, विधायक खुद ठेला लेकर
नहीं, फिर
प्याज बेच रहा हो।
नहीं जाएगा, ये बात तो
ये
वो वो चार
मानना
तो सिर्फ और सिर्फ झूठ फैलाने की
चार रुपया कमीशन किस
नहीं
बात कर रहे हैं
बात के लिए?
नहीं, इसकी इसकी अथॉरिटी
आपके सामने। अरे
ये चार रुपए,
ये किसके ज़रिए?
तो फिर तो बताइए ना कहां पे विधायक बेच रहा है, मुझे बताइए तो कहां पे विधायक बेच रहा है?
ये चार रुपए ठेले वाले को दिए, एमएलए को दिए? अरे चार रुपए किसको दिए आपने, ठेले वाले को या एमएलए साहब को?
सिर्फ झूठ। अरे
अच्छा चलिए, इस पे एक इंपॉर्टेंट एक सवाल जो शर, शर्मा साहब से भी बनता है और
सौरभ जी, जो
अरे सर, आपके
हारून यूसुफ जी से,
दिल्ली सरकार ने प्याज खरीदा है हम उसकी बात कर रहे हैं।
ओपी शर्मा जी, अगर आपके ठेले चलते हैं तो मुझे पता नहीं, मेरा कोई ठेला नहीं चलता, हमारे किसी एमएलए
ठेले वाला ओपन मार्केट का प्याज बेच रहा है।
अरे आप
के ठेले नहीं
हम तो
ये चलवा
चलते।
दिल्ली सरकार ने
रहे हैं तो चार रुपए ठेले
आपकी जरूर एक दुकान है, मुझे
जो प्याज खरीदा
वाले को दे रहे हैं, अपने
मालूम है,
वो एमएलए क्यों बेच रहे हैं?
एमएलए को दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं आप?
चार रुपए मुनाफा जेब में रख रहे हैं।
आप तो एमएलए है ही नहीं।
ठीक है,
कहां बेच रहे हैं? आपके वीडियो में चल रहा है कि वो दुकानदार बेच रहे हैं, वहां कहां एमएलए बेच रहे हैं, मुझे बताइए। सिर्फ आप टेलीविजन पे बैठ के झूठ बोलेंगे तो मैं मान कोई ना लूंगा कि आप झूठ
अरे झूठ
नहीं नहीं नहीं
बोल रहे हैं। तो आप मुझे
बोलने का ठेका तो आपका एक
नहीं नहीं, ये
बताइए,
अधिकार है, मैं कैसे बोल सकता
फिर फिर फिर
कोई वीडियो
हूँ भाई?
बातचीत का तरीका नहीं।
दिखाइए, कोई फोटो दिखाइए, ऐसे ही झूठ बोलते रहेंगे क्या?
नहीं, मैं कैसे बोल सकता हूँ, ये तो एक अधिकार आपका है।
अच्छा हारून यूसुफ साहब, क्या आप लोग जब विरोध में कूदे, आपने विरोध करना शुरू किया?
अब आप अगला सवाल पूछिए।
नहीं, अब मेरा सवाल हारून यूसुफ जी से और शर्मा जी से भी होगा, लेकिन यूसुफ साहब आप भी पूरी बातचीत को सुन रहे हैं, इस विरोध का आप भी हिस्सा बने, आम आदमी पार्टी के खिलाफ आपके भी हमले हुए, क्या आप लोगों ने तैयारी पूरी कर ली थी कि आम आदमी पार्टी ने क्या भ्रष्टाचार किया है, कागजों में वो कहां कमजोर पड़ रही है, उसके बाद आप सामने आए, या आप भी विरोध के साथ सुर में सुर मिलाने लगे?
ऐसा है तिवारी साहब, हमने जब जब दिल्ली की जनता की कोई समस्या हुई है उसको उठाया है, और जब हम सरकार में थे ऐसे बहुत सारे मौके आए। अभी सौरभ भारद्वाज जी बोल रहे थे कि ये, ये जो प्याज जो है दिल्ली ऑनियन प्रोड्यूसिंग स्टेट नहीं है। हम भी जब सरकार में थे तो दिल्ली में प्याज पैदा नहीं होती थी, लेकिन सड़कों पे आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी हमारे खिलाफ खूब नारेबाजी करती थी। और हमने न सिर्फ प्याज, प्याज से बड़ा इशू है दालें। दिल्ली के अंदर डेढ़ साल मदर, मदर डेयरी के आउटलेट्स पे, केंद्रीय भंडार पे जो दाल मार्केट में 110 रुपए किलो थी वो बहत्तर रुपए किलो ए ग्रेड दाल जो है दिल्ली के इन आउटलेट्स के माध्यम से बिकवाई, और सरकार ने एक रुपया खर्च नहीं किया। सिर्फ हमने क्या किया, जो होलसेलर्स थे और जो रिटेलर के बीच का जो, जो फर्क था, क्योंकि कई बार वो सौ फीसदी से ज्यादा होता है, उसको कम करने के लिए होलसेलर्स को हमने कहा कि आप सप्लाई करें, जो आपका होलसेल रेट है उसके ऊपर जो पैकेजिंग चार्जेस है और ट्रांसपोर्ट लगा के आप मदर डेयरी और केंद्रीय भंडार को दें।
हम्म।
डेढ़ साल दिल्ली के लोगों ने उस दालों का इस्तेमाल किया।
जी
आज आम आदमी पार्टी लोगों की चिंता की बात कर रही है। प्याज बेची 560 टन, रोज की डिमांड दिल्ली की 600 टन, और जो आज दाल की हालत है जो 140 रुपए किलो बिक रही है, सरकार से मैं ये पूछना चाहता हूं, क्या दिल्ली की जनता, गरीब लोग जो दाल खाते हैं, प्याज तो एक पीस खाते हैं, लेकिन दाल रोज जो सुबह शाम खाते हैं वो कहाँ जाए, उसके लिए क्या किया सरकार ने? और चार रुपए कमीशन की जो बात है, ये कभी ऐसा नहीं हुआ है कि बेचने वाले को चार रुपए कमीशन दिया जाए। मैं समझता हूं कि इस तमाम चीज की जांच होनी चाहिए। और गोपाल राय जी ने आज से तीन महीने पहले ये कहा था कि हमने हजारों टन प्याज के और आलू के भंडार रख लिए हैं, और जिस समय उनका वो बयान था ऑन रिकॉर्ड है, छह रुपए किलो प्याज थी,
ठीक है, ये तो ये तो कह रहे हैं आम आम आदमी पार्टी तो कह ही रही है। अच्छा सौरभ, एक बात, ठीक है सौरभ, एक बात और कि इस पूरे मसले पर अगर अगर आपके खिलाफ कोई झूठी बात बात सामने आई है या विवेक जी ने कोई झूठी बात रखी या BJP कोई झूठी बात रखती है तो ये तो बिल्कुल मानहानि का मामला बना सकते हैं आप इसको।
तो वो कहाँ गई प्याज और वो आलू?
सर देखिए, मानहानि का तो मामला बन सकता है, मगर दिक्कत यह है ये इतना दुष्प्रचार जब टीवी पे करेंगे और खूब करेंगे तो कौन मानहानि का दावा तो जब होगा जब होगा और जब उसका रिजल्ट आएगा तब आएगा।
अरे 528 करोड़ रुपया रखा हुआ तो है पब्लिक का आपने दुष्प्रचार के लिए। 1.16 करोड़ तो आज ही खर्च कर दिए दुष्प्रचार में आपने।
अब देखिए देखिए फिर आप फिर देखिए ओपी शर्मा जी, आपकी उम्र मेरे से बहुत ज्यादा है, मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि मैं आपको बोलूं।
अरे फिर क्या होता, आप गलती करोगे तो मैं पॉइंट आउट नहीं करूंगा। अरे आपको अच्छा नहीं लगता, मुझे भी अच्छा नहीं लगता।
अरे सर, आप पैनल पे नए आने शुरू हुए हैं, थोड़े विजेंद्र गुप्ता जी से ही सीख लीजिए, थोड़ा विजेंद्र गुप्ता जी से सीख लीजिए सर।
ये 1.16 करोड़ रुपया विधवा, विकलांग और वृद्ध लोगों को अगर आप देती दिल्ली सरकार तो बहुत से लोगों का गुजारा होता।
अरे सर,
ये दुष्प्रचार में आपने जो 1.16 करोड़ रुपए आज पूरे दिन अखबार काले किए हैं आपने अपना चेहरा उजला करने के लिए, जनता की गाड़ी मेहनत की कमाई से।
सर ऐसा, सर ऐसा है, सर ऐसा है जो आपके, आपके भाजपा के, मेरी बात सुनिए ओपी शर्मा जी सुनिए, जब भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बंगारू लक्ष्मण एक लाख रुपए टेलीविजन कैमरा पे ले रहे थे तो आपने देश का सौदा किया था।
सुन रहा हूं, आपकी भी सुन रहा हूं। तो सरफिरे हो क्या आप?
जब ताबूत में आपकी सरकार ने
मैं किसी सरफिरे
अरे सौरभ
पैसे पाए थे
से बात कर रहा हूं क्या भाई?
भारद्वाज जी, आप जवाब तो दे नहीं रहे
तो करोड़ों रुपए आपने लूटे थे,
नहीं, किसी
हैं, इधर
भूल गए उस चीज
सरफिरे से बात कर रहा हूं मैं?
उधर इधर उधर दाएं बाएं क्यों भाग रहे
को? या
क्या
हैं भैया?
येदियुरप्पा को भूल गए जो जिसकी चोरी खुलेआम पकड़ी गई थी, या जा, या या वसुंधरा राजे सिंधिया को भूल गए, या सुषमा स्वराज को भूल गए?
मैं किसी सरफिरे आदमी से बात कर रहा हूं? अरे किसी सरफिरे आदमी से बात कर रहा हूं क्या मैं? मैं किसी सरफिरे आदमी से मुझे लगता है बात कर रहा हूं।
आप कहां की बात कर रहे हैं? भूल गए क्या आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष कैमरे पे एक लाख रुपए नकद लेते हुए पकड़े गए थे?
अरे आपके यहां जब नकली डिग्री लेके आपके यहां बीवी पे कुत्ते छोड़ने वाले जो लोग हैं उनको दिमाग में नहीं आता आपको?
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष एक लाख रुपए कैमरा पे लेते हुए पकड़े गए थे और देश के रक्षा का सौदा कर रहे थे।
अरे बीवी पे कुत्ते छोड़ने वाले आपके जो एक्स मंत्री हैं कहां है वो, आपके दिमाग में नहीं आ रहे? या सरफिरों की तरह क्यों बात कर रहे हो आप?
तहलका कांड के अंदर, तहलका स्कैम के अंदर आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष एक लाख रुपए नकद ले रहे थे तहलका के अंदर और देश के रक्षा सौदों की दलाली कर रहे थे।
टू the point बात करना नहीं जानते आप? क्या आप टू the point बात करना जानते या नहीं जानते? कुत्ते छोड़ने के बारे में आपका क्या ख्याल है? अरे महिला के ऊपर कुत्ता छोड़ना,
हम बात कर रहे हैं,
आप भूल गए?
इसके बारे में कुछ कहेंगे
हम
आप भूल गए जॉर्ज
आप?
बात कर रहे हैं प्याज के बारे में।
फर्नांडिस को? आप भूल गए ताबूत घोटाले को?
प्याज के बारे में कोई आपके पास जवाब
आप भूल गए येदियुरप्पा को?
हम दिल्ली
नहीं है।
आप भूल
आप
में
गए वसुंधरा
भ्रष्टाचारी हैं,
प्याज के बारे
राजे सिंधिया को? आप भूल गए सुषमा स्वराज को?
आपने प्याज में बहुत बड़ा घोटाला किया है, इसके अलावा आप कुछ नहीं जानते।
अरे सर, आप अपनी गिरेबान में
नहीं सौरभ
चीजों को
जाके देखिए,
सौरभ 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 सौरभ
भटकाना आपका काम है,
भाजपा का सालों का
सौरभ भारद्वाज जी, राजेश
भटकाए जाओ,
इतिहास रहा है
गर्ग के सारे
बोले जाओ जो मर्जी।
भ्रष्टाचार करने का।
स्टिंग ऑपरेशन कहां गए वो
जिस काले
अरे जो आपने
भूल गए।
धन पे आम में
बोले चले जाओ।
आप लोग
चुनाव लड़ा है, सब लोग जानते हैं।
आप प्याज के अलावा हर चीज में बोल रहे हैं, प्याज के
आपके तो फर्जी
करोड़ों रुपए का जो आपके
लिए आपके पास कोई जवाब
डिग्री वाले तो
मोदी जी ने चुनाव
नहीं है।
कानून मंत्री बना देते हो आप, और आपका
लड़ा है, सबको मालूम है वो काला
हाँ, ये फिर बातचीत
कानून
धन कहां से आया
देखिए, मैं
मंत्री ने अभी एक
है।
कोशिश तो कर रहा हूं कि
कंप्लेंट
मुझे मत
बार
करी तो उसको
बताइए ओपी शर्मा
बार हम मुद्दे पर आए।
हटा दिया।
जी, मुझे ओपी शर्मा जी मत बताइए,
ये रसोई का प्याज कितना इंपॉर्टेंट है, जो दर्शक सोच
ये प्याज के
आपसे बहुत
रहे हैं वो भी सोच रहे
लिए आपके पास कोई
उम्र कम है मेरी,
होंगे प्याज से बात कहाँ चली
जवाब नहीं है।
आपकी पोल
जाती है।
प्याज पे जो
टीवी पे खोल रहा हूं, अच्छा नहीं
चलिए, ये डिस्कशन
भ्रष्टाचार आप कर रहे
लगता।
चलता रहेगा, मेरे रोकने से नहीं रुक रहा है।
हैं, कोई जवाब नहीं है आपके पास।
एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद बातचीत करते हैं। क्या प्याज पर दिल्ली में कोई घोटाला हुआ है या बदनाम करने की नीयत से ये कथित आरोप लगाए गए हैं? इस बड़े मुद्दे पर हम लगातार बातचीत कर रहे हैं, तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। और विवेक गर्ग, जिनकी आरटीआई के बाद ये पूरा मामला सामने आया था, उन्होंने उपराज्यपाल से इसकी शिकायत भी की है। विवेक, आपने क्या शिकायत में क्या लिखा है, क्या शिकायत की है आपने?
देखिए, शिकायत में हमने कई सवाल हैं जो इन्वेस्टिगेशन का मैटर है, जैसे टेंडर क्यों नहीं कॉल किया गया, जमाखोरों को बढ़ावा देने के लिए ऑर्डर को क्यों रिड्यूस किया गया, नेफेड की ऑफर को क्यों ठुकराया गया, इवन जब नेफेड ऑफर दे रही थी बार बार, तो ये सारा एस एफ ए सी के मामले को इन्होंने दिल्ली सरकार ने दबा के क्यों रखा?
ठीक है, ये तीन, ये तीन सवाल, क्योंकि क्या होता है सवाल बहुत सारे हो जाते हैं तो जवाब नहीं आते हैं। सौरभ, इन तीन सवालों के जवाब।
नहीं, ऐसे, ऐसे नहीं, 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 उसके, उसके उस सवाल नहीं, नहीं, सवाल और भी बहुत सारे हैं। 5000 मीट्रिक टन का ऑर्डर कैंसिल क्यों किया गया?
वो भूल जाएंगे आपके पिछले बाकी के सवाल।
4 रुपए एमएलए ने कमीशन क्यों कमाया?
ठीक है,
स्टॉक को दिल्ली सरकार ने खुद जमाखोरी करी, 575 मीट्रिक टन मार्केट में डाला, बाकी क्यों दबा के रखा ताकि जमाखोरी बढ़ती रहे?
हम हम फिर क्या होगा कि बहस कहीं और चली जाएगी। विवेक जी, ये जो शुरुआती तीन सवाल है, शुरुआती तीन सवाल है, उसके जवाब पहले। मैं आ रहा हूं, दोबारा आऊंगा, आपसे सवाल लूंगा बाकी के भी। हाँ सौरभ, जवाब इनके।
नहीं, मैं प्रवीण जी आप बहुत अच्छी तरह कंडक्ट कर रहे हैं।
ये सवाल बहुत सारे हैं। इन्वेस्टिगेशन जब होती है सारे क्वेश्चन इंटरलिंक्ड होते हैं।
आप एक एक, एक एक, आप एक एक सवाल पूछ लीजिए, मेरे पास अगर किसी का जवाब होगा मैं तुरंत आपको देना चाहता हूं। पहली बात, इन्होंने पूछा क्या इसके लिए टेंडरिंग कराई नहीं कराई गई। इसके अंदर केंद्र सरकार की ही दोनों संस्था है, नेफेड भी इनकी संस्था है, एसएफएआई भी इनकी संस्था है। हमने नेफेड से नहीं खरीदा, हमने एसएफएआई से खरीदा, एसएफएसी से खरीदा, वो केंद्र सरकार की संस्था है। उन्होंने जो रेट कोट किया उस रेट पे हमने खरीदा। अगर उन्होंने ज्यादा लिया तो उनकी जांच किया जाए कि उन्होंने क्यों ज्यादा लिया, अगर कम लिया गया तो उनकी जांच की जाए, अगर उन्होंने प्याज थोड़ा सड़ा दिया तो इसकी जांच कर लीजिए कि क्यों सड़ गया उनके यहाँ प्याज। अगर उन्होंने हमसे ज्यादा रेट ले लिए उस सड़ी हुई प्याज के तो भी उनकी जांच कर लीजिए कि उन्होंने क्यों हमसे ज्यादा रेट ले लीजिए।
ठीक है, चलिए,
अगर ये कहते कि हमने सड़ा हुआ प्याज बेच दिया तो आपके ग्राफिक्स में अभी अभी वीडियो में चल रहा था अच्छा खासा प्याज बिक रहा है, उसके अंदर मुझे नहीं दिखा कि कहां पे सड़ा हुआ प्याज था।
मुझे लगता है, मुझे ठीक है, मुझे लगता है इस पे जांच पड़ताल होगी और अब जब और सवाल आएंगे और सही एजेंसी से सवाल आएंगे, सही एजेंसी से जवाब आएंगे तो स्थिति और स्पष्ट हो पाएगी।
पच्चीस परसेंट उसने वो क्यों कर दिया कट? नहीं नहीं, पच्चीस परसेंट कॉस्ट ऐड क्यों कर दिया आपने फिर, अगर सड़ा हुआ प्याज नहीं है तो?
चलते चलते मिश्रा साहब, अभी आपने सुना, क्या आपको लगता है कि खरीदारी में, जैसा आपने कुछ तो पॉइंट्स रखे थे, आपको लगता है कि इसको घोटाले का नाम दिया जाना चाहिए, इसमें कोई घोटाले की आशंका हो सकती?
एक्चुअली हम, हम एक्चुअली ये वर्ड घोटाला तो यूज करते नहीं है, ये सिस्टमिक फेलियर है जिसको हम कहते हैं।
हम्म, सिस्टमिक फेलियर। हम्म,
सिस्टमिक फेलियर क्योंकि आप सिविल सप्लाई, जो सप्लाई की चेन है, उस चेन को सही ढंग से सही टाइम पे सप्लाई नहीं करने पे आप कंज्यूमर्स को दुख मतलब दर्द पहुंचाए, आप उनको महंगा चीज महंगा बेचे जो कम पैसे में बेच सकते थे। तो हम समझते हैं कि इसके लिए आप अपने को जिम्मेदारी ठहराइए और इसका चेंजेस के लिए क्या आप सुझाव ले करेंगे, क्या आगे करेंगे, इस पर बताइए हम लोग को आगे क्या करेंगे आप।
ठीक है सिंह साहब, सिंह साहब, ठीक है सिंह साहब, क्या ये राजनीतिक मुद्दा ज्यादा रहा बजाय इसके कि किसी कि इसको कोई खुलासा कहा जाए?
नहीं, मैं
उससे पूछ रहे हैं जी,
हाँ
नहीं, मैं ये कहना चाहता
एक मिनट,
बिल्कुल, मैं तो शुरू से
हूं, ये तो पूरे देश में प्याज के दाम बढ़े हैं, तो क्या दिल्ली सरकार का सिस्टमेटिक फेलियर है या पूरे देश में फेलियर है?
एक मिनट सौरभ, रामकृपाल सिंह जी, राम रामकृपाल सिंह,
नहीं नहीं, हम आपका आपके ऊपर बोल रहे हैं, हम देश पे नहीं जा रहे हैं, हम हम दिल्ली सरकार को कह रहे हैं कि
नहीं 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 ए, एक एक मिनट,
ठीक है सिंह,
आप अपना अपना फेलियर को मानिए और उसको सुधारिए।
नहीं एक मैं एक सौरभ जी बड़ी विनम्रता से एक बात कहूँगा कि अगर शहर में 20 चोरियां हुई हैं और एक आदमी कटघरे में खड़ा हो तो वो ये डिफेंस नहीं ले सकता कि 19 और भी 19 चोरियां हुई हैं वो नहीं पकड़े गए हैं।
हाँ
देखिए, सवाल जब अपने पर आए तो ये नहीं कि और भी राज्यों में हो रहा है, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ।
हाँ वो भी तो कर रहे हैं,
मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ, जैसा मैंने पहले भी आपके फेवर में ईमानदारी से कही कि जब तक पूरे तथ्य नहीं आए तब तक हमें जजमेंटल नहीं होना चाहिए।
ठीक है,
लेकिन एक बात मैं ये भी मैं मेरे कोई फैसला नहीं, मेरा एक विश्लेषण ये है और हकीकत यह है, इस मुल्क में जमाखोरों की इतनी बड़ी भयानक लाभी है कि उसमें चाहे एनडीए हो, यूपीए हो, आप हो, जाने अनजाने, मैं बता रहा हूं आपको, उनका बहुत बड़ा एक वो चलता है।
रोल है, एक रोल है,
नेटवर्क है, उन पे कंट्रोल नहीं होना
हाँ, एक बता रहा हूं,
एक रोल
एक जी।
जांच इसकी होनी चाहिए कि क्या बात है, कोई भी सरकार आए और ये
चलिए, तो जांच से आम आदमी पार्टी को
इनका
क्राइसिस होती है निपट नहीं, इस बात की पूरी जांच होनी
परहेज नहीं है। जांच की मांग,
इनका।
चाहिए।
जांच की मांग congress BJP कर रहे हैं, तो देखते हैं इस मामले में क्या जांच होती है और क्या सच सामने आता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। aaj ka mudda कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत।